दोस्तों, मैं राज बोल रहा हूँ और ShareTreck में आपका स्वागत है। और मैं अभी भी वेकेशन मूड में हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि आपको काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं दिया है तो आज एक वीडियो बनाना ज़रूरी है। और आ, साल के अंत में जब हम आ, चारों तरफ देखते हैं, भले वो न्यूज़ मीडिया हो या मैगज़ीन हो या टीवी चैनल्स हो, सब लोग 2023 इन रेट्रोस्पेक्ट या साल में क्या हुआ उसके बारे में बात करते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको एक एक तस्वीर बताऊं इस दुनिया की, हर एक देश की, कि टॉप फाइव देश कौन से हैं जिसमें HIV बहुत ज़बरदस्त चल रही है और वो देश किस तरह से HIV को काबू करने की कोशिश कर रहे हैं, टॉप फाइव। और बॉटम टेन देश जिनके पास बहुत ही कम HIV केसेस हैं वो कौन से देश हैं। और साथ ही साथ इंडिया, नेपाल, पाकिस्तान, ओमान, ये चार कंट्रीज़ में कितना HIV है, ये सब आपको मैं इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ ताकि आपको पता चले कि दुनिया में अगर आप पूरा होल वर्ल्ड देखो तो आपकी क्या पोजीशन है इंडिया में या नेपाल में या पाकिस्तान में या ओमान में, ये आपको पता चल जाएगा। और दोस्तों, ये स्टैटिस्टिक्स इकट्ठा करना बहुत मुश्किल पड़ा। मैंने एक रिलायबल स्टैटिस्टिक्स के ऊपर अभी ये वीडियो बनाया है। प्रॉब्लम ये है कि HIV स्टेटस अगर निकालना चाहे कोई कलेक्ट नंबर बनाने के लिए तो उनको सही इन्फॉर्मेशन टाइम से नहीं मिलती है। गांव-गांव जाना पड़ता है, दरवाजे ठोकने पड़ते हैं पूछने के लिए कि भाई आपके घर पे किसी को HIV है क्या, फिर भी लोग नहीं बताएंगे तो हॉस्पिटल में से इन्फॉर्मेशन निकालना पड़ता है और वो सबको क्रॉस चेक करना पड़ता है ताकि सही नंबर हाथ में हो। तो उसकी वजह से क्या है कि एक्चुअल नंबर जो है वो मिलते मिलते एक डेढ़ साल लग जाते हैं। तो मेरे पास जो डेटा है वो 2021 का स्नैपशॉट है, इससे लेटेस्ट कोई डेटा मुझे दिखाई नहीं दिया। मेरे ख्याल से अगले साल हमें 2022 का मिलेगा, इसी वक्त अगले साल को शायद 2022 का डेटा मिलेगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं top five, bottom ten, India, Nepal, Oman, Pakistan. Let's get started. तो चलिए बात करते हैं हम वो टॉप फाइव कंट्रीज़ की जिसमें हाईएस्ट HIV रेट है। और जैसे मैंने बताया ये स्टैटिस्टिक्स मिलना बहुत मुश्किल है, टाइम लगता है और इन सबको वैलिडेट करके कंपाइल करने के लिए टाइम लगता है। तो हमारे पास 2021 के अंत में जो स्थिति थी वो है, और वो भी लगभग सब देशों के लिए, लेकिन कोई कोई देश इसमें नहीं है। मैं वो भी बताऊंगा कि कौन से देश नहीं है। और यही बेस्ट डेटा है हमारे पास। लेकिन अगर आप इनमें से कोई देश में रहते हो और आपको वहाँ की स्थायी अवस्था पता है तो हमें कमेंट में लिख दीजिए कि कुछ मैंने जो बताया उससे बेहतर है कि उससे बदतर हुआ है। तो सबसे पहले ये कंट्री का लिस्ट में ये है एस्वाटिनी नाम की एक कंट्री। और दोस्तों, मैंने जब ये एस्वाटिनी नाम सुना तो मैं बोला भाई ये कहाँ से आई है कंट्री, क्योंकि मैंने कभी सुना नहीं है। लेकिन कहते हैं कि स्वाजीलैंड नाम की जो पहली कंट्री थी जिसको मैं जानता हूँ, उसका नया नाम है एस्वाटिनी। तो ये अफ्रीका में है और इस कंट्री में 27% एडल्ट्स जो है 15 टू 49 इयर्स का एज के बीच में, उनमें HIV AIDS है। यानी कि वहाँ पर जितने भी लोग 15 टू 49 के एज के बीच में है, उनमें से हर चार में से एक से ज़्यादा लोगों को HIV है। तो ये बहुत ही बड़ी मात्रा है। और एस्वाटिनी में टू थाउजेंड के ईयर 2000 से काफ़ी हाई नंबर था HIV का, दुनिया भर में सबसे हाई था उनका। और इनका एपिडेमिक जो है, ये HIV एपिडेमिक, उसके वजह से वो कंट्री के पॉपुलेशन और उसका सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट सब में बहुत बाधा पड़ी है। और ये यहाँ पर जो उनका कल्चरल कल्चरल प्रैक्टिस थी जो रिलेशनशिप करने की, उसके वजह से HIV को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल पड़ गया। और हेल्थ केयर सर्विस भी वहाँ पर इतना नहीं था, तो टाइम से उनको ART दवा वगैरह देने में तकलीफ़ हुई, इसलिए बढ़ गई थी। लेकिन अभी गवर्नमेंट जो है एस्वाटिनी की, वो इंटरनेशनल पार्टनर्स के साथ मिलकर बहुत ज़बरदस्त कोशिश कर रही है HIV को कंट्रोल करने के लिए। इसके लिए उन्होंने HIV टेस्टिंग शुरू कर दिया है, काउंसलिंग शुरू कर दिया है और ART बांटना भी शुरू कर दिया है और इश्तेहार देना शुरू कर दिया है कि HIV क्या होता है, किस तरह से फैलता है और क्या सुरक्षा कर सकते हैं, ये सब के बारे में। उम्मीद है कि अगले साल इनका नंबर जो है 27% से थोड़ा कम हो जाए। नंबर दो पे आ रहा है कंट्री जिसका नाम है लेसोथो। ये भी अफ्रीकन कंट्री है। इसमें 20.9% एडल्ट्स जो है 15 और उनपचास साल के 49 इयर्स के रेंज में उनको HIV है। यानी कि पाँच में से एक व्यक्ति, हर एक व्यक्ति को, हर पाँच में से एक व्यक्ति को HIV या एड्स है इस कंट्री में। और ये हाई HIV लेवल की वजह से पूरा देश की वाट लगी हुई है वहाँ पर, जो मुंबई का एक टर्म है जिसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, बुरा हाल है उस कंट्री का। और इंसान का लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी कि इंसान जितने साल जी सकता है वो नंबर भी कम हो गया है। इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी नहीं है इतना। और गवर्नमेंट ऑफ लेसोथो जो है वो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के साथ और डोनर्स के साथ मिलकर बहुत प्रयास कर रही है HIV को काबू में लाने के लिए। इसमें हर जगह की तरह HIV टेस्टिंग, काउंसलिंग और ART बांटना जो है वो कर रहे हैं। साथ ही साथ वो इश्तिहार इश्तिहार भी दे रहे हैं कि किस तरह से HIV को प्रिवेंट किया जाए, जिसको हम इंग्लिश में पब्लिक सर्विस मैसेज कहते हैं। तो उस तरह से उन्होंने कोशिश किया है। बावजूद इन सब कोशिशों के लेसोथो को बहुत चैलेंजेस है क्योंकि उनके पास बहुत कम राशि है खर्चा करने के लिए। और ये जो है ये एक पहाड़ी इलाका है, ये कंट्री पूरा एक पहाड़ी इलाका है और उसकी वजह से एक जगह से दूसरे जगह दवा पहुंचाना, ब्लड टेस्ट कराना, ये सब इनको तकलीफ़ हो रही है। और साथ में कल्चरल और सोशल इश्यूज़ भी है। सोशल कल्चरल इश्यूज़ का मतलब ये है कि जो जीने का तरीका रहता है, जो प्रथा रहती है उस देश में, उसको सोशल कल्चरल कहते हैं। और उसकी वजह से थोड़ा HIV पे काबू करना वहाँ पर मुश्किल पड़ रहा है। तीन नंबर पे आ रहा है बोट्सवाना। ये भी एक अफ्रीकन कंट्री है और इसमें पंद्रह से फोर्टी नाइन के उम्र के लोगों के बीच में फिफ्टी एटीन पॉइंट सिक्स परसेंट लोग HIV AIDS से पीड़ित हैं। और यानी कि छः में से हर छः में से एक व्यक्ति जो है उसको HIV AIDS है इस कंट्री में। और बोट्सवाना ने काफ़ी प्रगति की है HIV एपिडेमिक में, फिर जाके यहाँ पर पहुँचे हैं। एक ज़माना था जब बोट्सवाना में वर्ल्ड में सबसे हाईएस्ट HIV बोट्सवाना में हुआ हुआ करती थी, लेकिन धीरे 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 करके इन्होंने नंबर्स को काफ़ी कम किए हैं। और विश्व भर में बोट्सवाना की तारीफ़ की जाती है कि उनके जो पॉलिटिशियंस है और लीडरशिप है, उन्होंने काफ़ी कड़ी मेहनत करके HIV को कंट्रोल पे लाया है। अभी भी और कम करना ज़रूरी है, लेकिन वो जहाँ थे वहाँ से अब जहाँ आए हैं, ये काफ़ी प्रगति किया है उन्होंने। और वहाँ भी वो पूरी कोशिश कर रहे हैं प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट के साथ जो ART वगैरह इस्तेमाल करके। और चार नंबर में आता है साउथ अफ्रीका, जहाँ पर 18.3 परसेंट एडल्ट्स जो 15 और 49 इयर्स के एज के बीच में है, उनको HIV AIDS है। और साउथ अफ्रीका ने काफ़ी काफ़ी मेहनत की है तरह तरह से H I V AIDS को कंट्रोल करने के लिए। और उन्होंने HIV अवेयरनेस बढ़ाया है, HIV टेस्टिंग बढ़ा दी है, काउंसलिंग सर्विसेज बनाए हैं और ART भी मुफ्त में बांट रहे हैं जिनको HIV है उनको। लेकिन साउथ अफ्रीका को एक और समस्या है HIV के साथ कि वहाँ जिनको HIV है उनमें टीबी की मात्रा बहुत ही ज़्यादा है और उसकी वजह से उनको ट्रीटमेंट वगैरह सही और टाइम से देना वो सब थोड़ा मुश्किल पड़ रहा है। और जो जिनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं वो कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं वो दवाई, तो उसकी वजह से भी तकलीफ़ होती है क्योंकि उनको टीबी का तकलीफ़ हो गया जिसकी वजह से कोई दवाई HIV का बंद कर दिया, ऐसे सब गड़बड़ है। तो वो बहुत प्रयास कर रहे हैं। और साउथ अफ्रीका का आर्ट प्रोग्राम जो है ये पूरे विश्व में सबसे बड़ा एआरटी प्रोग्राम है, जिन जो HIV के लिए फ्री एआरटी देते हैं। और इस इसके अलावा मेरे ख्याल से साउथ अफ्रीका और कर भी क्या सकता है, जो है उसके पास दवा और सामग्री वही तो इस्तेमाल कर सकता है, कुछ नया तो सूझता नहीं, जो कुछ कर सकते हैं वो सब वो कर लिए। नंबर पाँच पे आता है नमीबिया और इस यहाँ पर 15 टू 49 के बीच में जो एडल्ट्स हैं उनमें से 11.8 परसेंट को HIV AIDS है। और नमीबिया के गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने भी कई आ, सारे चीज़ें की है जो सब गवर्नमेंट्स करती है HIV को कंट्रोल करने के लिए। आ, वो है HIV प्रिवेंशन का काम, जो लोगों को बताना कि किस तरह से HIV फैलता है और उसको किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है, HIV testing, treatment, ये सब उन्होंने जारी रखी है। और नमीबिया ने काफ़ी कोशिश की है, लेकिन उनके पास जो कैपेबिलिटी है उसके हिसाब से वो काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन बहुत काम करना बाकी है वहाँ पर। नमीबिया ने बहुत कोशिश की है कि उसके देश के अंदर जितने लोग को HIV है उनको सबको एआरटी मिले और एआरटी के वजह से रिस्क भी थोड़ा कम हो जाता है HIV फैलने का और हेल्थ भी थोड़ा ठीक रहता है इंसान का। तो ये चल रहा है, लेकिन आपको जानना चाहिए कि बहुत सारी ये कंट्रीज़ जो है गरीब देश भी है, उनके पास इतने पैसे नहीं है, तो इंटरनेशनल सहायता और संस्थानों की सहायता की वजह से ये कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसी कंट्रीज़ है जो ज़बरदस्त है। अभी इस लिस्ट में जो है हमारे पास जो बॉटम में टेन कंट्रीज़ है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। बॉटम में टेन कंट्रीज़ जो है उनमें खाली ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट उनका जो पॉपुलेशन है उसका खाली ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट जो है उसको HIV AIDS है, यानी कि बहुत ही कम लोग हैं उस देश में जिनको HIV है। और इन दस देशों में आता है Australia, Azerbaijan, Bahrain, Cyprus, Denmark, Iceland, Nepal, Netherlands, Oman और सूडान। और दोस्तों ये जो लिस्ट मैंने बनाया है ये ये आती है यूएस गवर्नमेंट के पास से। मैं आपको वेबसाइट बताता हूँ और उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में भी डालूंगा।
ये वेबसाइट है the world fact book 2022 archive और इसमें है पूरा डेटा जो मैं आपको अभी बता रहा था। इसको मैं वेबसाइट को थोड़ा बड़ा करता हूँ, देखें आपको क्लियर दिखाई देता है कि नहीं यहाँ पर। चलो इसमें ज़्यादा क्लियर दिखाई देगा। तो अभी इसमें आप देखोगे तो ये सब एसवा Eswatini, Lesotho, Botswana, South Africa, Namibia, इनके बारे में भी तो मैं बता दिया है। थोड़े ही पीछे आता है जिम्बाब्वे, फिर उसके बाद जाम्बिया, ये सब टू डिजिट वाले कंट्रीज़ है। अगर हम आ, हम देखें कि साउथ एशिया में देखें तो चार कंट्रीज़ का खाली स्टैटिस्टिक्स है यहाँ पर। आप देखोगे कि इसमें बांग्लादेश नहीं है, श्रीलंका नहीं है, लेकिन भूटान में पॉइंट टू परसेंट है, इंडिया में पॉइंट टू परसेंट है, पाकिस्तान में पॉइंट टू परसेंट है और नेपाल में पॉइंट वन परसेंट है। तो ये एच आई वी परसेंटेज है, तो काफ़ी कम है इनका, इनकी मात्रा और ये सब लो नंबर्स में आते हैं। और अगर आप East and South East Asia देखोगे तो इसमें ये पूरे लिस्ट में चाइना कहीं नहीं आता है, तो ये एक बड़ा ड्रॉबैक है क्योंकि चाइना काफ़ी बड़ा कंट्री है। तो आप देखोगे कि थाईलैंड में वन परसेंट है, पपुआ न्यू गिनी में पॉइंट नाइन, बर्मा में पॉइंट एट, कंबोडिया में पॉइंट सिक्स, इंडोनेशिया में पॉइंट थ्री, लाओस में पॉइंट थ्री, मलेशिया में पॉइंट थ्री, वियतनाम में पॉइंट थ्री, फिलीपींस में पॉइंट टू, सिंगापुर में पॉइंट टू और तिमुर में पॉइंट पॉइंट टू। यानी कि ये सब यहाँ पर सब कम है, सिर्फ थाईलैंड में थोड़ा ज़्यादा है वन परसेंट के इतना। लेकिन अगर आप अफ्रीका में देखोगे तो अफ्रीका में बहुत ज़बरदस्त है एच आई वी का जो इंसिडेंस। तो Eswatini, Lesotho, Botswana, South Africa, Namibia, Zimbabwe, Zambia, Malawi 7.7%, Equatorial Guinea 6.9%, Uganda 5.4%, Tanzania 4.5%। और अफ्रीका में सेफ जो कंट्रीज़ है देखने जाओ तो सूडान में वन परसेंट है और नाइजर में टू परसेंट, लीबिया में पॉइंट टू परसेंट, सेनेगल में पॉइंट थ्री परसेंट। लेकिन दोस्तों ये जो स्मॉल परसेंटेज है इसका मतलब ये नहीं कि कंट्री सेफ है। ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर टेस्टिंग नहीं हुई हो या पूरा डेटा नहीं मिला हो, तो वो अलग-अलग सवाल है। और अगर आप यूरोप में देखोगे तो यूरोप में जो कंट्रीज़ है, नीदरलैंड्स में पॉइंट वन, आइसलैंड में पॉइंट वन, डेनमार्क में पॉइंट वन, साइप्रस में पॉइंट वन, स्विट्ज़रलैंड में पॉइंट टू, रोमानिया में पॉइंट टू और हायर नंबर में है यूक्रेन पॉइंट नाइन, मोल्डोवा पॉइंट एट। अभी यूक्रेन में जो युद्ध चल रही है इसमें लोगों को ब्लड दिया जा रहा है वगैरह वगैरह, तो मैं मेरे हिसाब से यूक्रेन को शायद ये नंबर जो है पॉइंट नाइन परसेंट ये काफ़ी बढ़ जाएगा। ये युद्ध ख़त्म होने के बाद हमको पता चलेगा, क्योंकि जब ब्लड एक पेशेंट से दूसरे को देते हैं तब एच आई वी फैलने की चांसेस बढ़ जाती है। मोल्डोवा में पॉइंट एट, लाटविया में पॉइंट सेवन, बेलारूस में पॉइंट फाइव वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये हो गया। और हम अगर देखेंगे Australia and Australian ocean Oceania area में तो Tuvalu five point two percent, Fiji point two percent, Australia point one percent. और साउथ अमेरिका में आप देखोगे कि गयाना 1.4 परसेंट सबसे ज़्यादा है, उधर सुरीनामे उसमें 1.3 परसेंट है और सबसे बेस्ट है पराग्वे और बोलीविया, दोनों में 0.3 परसेंट है। और अगर हम नॉर्थ अमेरिका में देखें तो सिर्फ मेक्सिको का आंकड़ा है, यहाँ पर कनाडा और यूएसए का आंकड़ा नहीं है। मेक्सिको में 0.4 परसेंट है जो इंडिया से ज़्यादा है। और तो दोस्तों मैं इसका लिंक आपके पास दे देता हूँ, आप इसके अंदर बहुत सारा इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं और आपको उम्मीद है जो इन्फॉर्मेशन चाहिए जिस जो मैंने शायद वीडियो में नहीं दिया वो आपको वहाँ डेटाबेस में मिल जाएगा। आप डेटाबेस डाउनलोड भी कर सकते हो, तो पूरा इन्फॉर्मेशन वहाँ पर है। तो दोस्तों ये रहा स्नैपशॉट HIV का साल के अंत में। हालांकि ये नंबर्स जो है 2021 के हैं, लेकिन उससे लेटेस्ट नंबर मिलना बहुत मुश्किल है, शायद अगले साल अपने को 2022 का मिलेगा। तो इसके साथ दोस्तों मैं वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ, फिर जल्द ही आऊँगा और एक वीडियो के साथ जो थेरेपी के बारे में होगी। जय हिंद।